हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे class 10th के चैप्टर नंबर 9 से हम एप्लीकेशंस ऑफ trigonometry की NCERT book exercise 9.1 का क्वेश्चन नंबर 12। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखना। From the top of a 7 metre high building, तो भाई एक बिल्डिंग दी हुई है हमें, ये मान लेते हैं बिल्डिंग है, इसकी हाइट दी है 7 मीटर्स, ठीक है। फ्रॉम द टॉप, इस टॉप से बात हो रही है, इस बिल्डिंग की टॉप की बात हो रही है। तो from the top of a 7 metre high building an angle of elevation of the top of a cable tower. तो यहाँ पे भैया एक टावर दिया हुआ है, तो लेट्स से ये टावर है, इस टावर के ऊपर का एंगल ऑफ एलिवेशन की बात की जा रही है। एलिवेशन मतलब ऊपर जाता हुआ एंगल, कहाँ से? इस बिल्डिंग के टॉप से। तो from the top of a 7 metre high building, top से the angle of elevation, angle of elevation यानी उठा हुआ है, यानी ऑब्वियसली टावर की जो हाइट है, जो, अ, एलिवेशन एंगल तभी बनेगा ना जब सामने वाले की हाइट लंबी होगी। तो angle of elevation of the top of the cable tower is 60 degree. तो यहाँ से मैं बेस बनाऊंगी एक, ठीक है, ये आपका 60 डिग्री एंगल ऑफ एलिवेशन दिया हुआ है। And the angle of depression, यहाँ से ही डिप्रेशन का एंगल, यानी अब डिप्रेशन की बात हो रही है तो नीचे जाना है, ठीक है। तो angle of depression of its foot is 45 degree. तो ये फुट है, तो ये जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा है नीचे वाला वो 45 डिग्री है। Determine the height of the tower, आपको इस टावर की हाइट को निकालना है, ठीक है, इस हाइट को आपको निकालना है। तो ये आपका, हम यहाँ पे बेस बना देते हैं, ठीक है। ये आपको 7 दिया हुआ है, ये पूरा निकालना है, ये 60, ये 45। तो अब कुछ चीज़ें यहाँ पे आपको समझ, समझनी होंगी, जैसे ये 7 मीटर है, यहाँ से लेकर यहाँ तक 7 मीटर है, तो ऑब्वियसली ये यहाँ से लेकर यहाँ तक भी 7 ही होगा, ठीक है, क्योंकि ये मैंने रेक्टेंगल फॉर्म किया है। ऐसे ही अगर ये जो एंगल है, ये वाला डिप्रेशन वाला एंगल, ये 45 है, तो ये देखो ये ऑल्टरनेट एंगल बन रहा है, थोड़ा ज्योमेट्री की वीडियोस देख लेना, ये ऑल्टरनेट एंगल बन रहा है तो ये भी 45 होगा। ये दोनों लाइन पैरेलल है, पैरेलल लाइन के बीच एंगल्स बन रहे हैं, ऑल्टरनेट एंगल्स हैं, ये भी 45 होगा। ये दो चीज़ें ध्यान रखनी है, अब क्वेश्चन आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। देखो अब ध्यान से, आपके पास, अ, आपको निकालना है, देखो इसकी हाइट, ठीक है। इस क्वेश्चन को पहले समझना कि हम क्यों कर रहे हैं ऐसा। ये आपको हाइट निकालनी है, इस हाइट में से 7 जो है आपको दिया हुआ है ऑलरेडी, तो ये वाला पार्ट निकालना है, ठीक है। ये पार्ट अगर निकाल लोगे, दोनों को प्लस कर दोगे, हाइट आ जाएगी। तो इस पार्ट को निकालने के लिए आपको ये ट्रायंगल को लेना पड़ेगा, ठीक है। अब ये ट्रायंगल में आपको सिर्फ दिया हुआ है 60 डिग्री, इसके अलावा एंगल, अ, एंगल के अलावा कुछ नहीं दिया हुआ, तो सिर्फ एक एंगल से हम नहीं निकाल सकते। यहाँ ना परपेंडिकुलर पता है ना बेस पता है, तो हम पहले बेस निकालने की कोशिश करेंगे। अब बेस कैसे निकालोगे, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो लेंथ है वही सेम यहाँ से यहाँ तक होगी। तो अब हम इस ट्रायंगल को देख सकते हैं बेस निकालने के लिए। तो ये जो ट्रायंगल है इसमें 45 डिग्री दिया हुआ है, एंगल है यानी हमारे पास बेस हम, हमें निकालना है, और परपेंडिकुलर भी दिया हुआ है। देखो तो यहाँ पे अगर हम पहले टैन का रेशियो लगाएं परपेंडिकुलर अपॉन बेस इस वाले ट्रायंगल में, तो हमें बेस मिल जाएगा। बेस मिल जाएगा तो इसका बेस सेम होगा, तो इसका बेस आ गया इस वाले ट्रायंगल का। जब ये आ जाएगा तो फिर परपेंडिकुलर निकाल लेंगे। तो दो बार दो अलग अलग ट्रायंगल को, एक बार इस ट्रायंगल को यूज़ करेंगे, एक बार इस वाले ट्रायंगल को यूज़ करेंगे और अपना क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो देखो कैसे करना है। मैं इस ट्रायंगल को, ट्रायंगल नंबर वन को यहाँ थोड़ा बना देती हूँ। ये है सेवन मीटर्स, ये ए बी सी नाम ले लेते हैं हम इसको, ठीक है, और ये है आपका फोर्टी फाइव डिग्रीज। तो यहाँ पे परपेंडिकुलर है, मुझे बेस निकालना है, तो tan 45 डिग्री का फॉर्मूला लगाएंगे, perpendicular upon base. Tan 45 की वैल्यू होती है वन, परपेंडिकुलर आपका सेवन दिया हुआ है, बेस नीचे एज इट इज़। अब बेस को उधर भेजोगे तो वन इंटू बी, बी होगा, B equals to seven metres. तो आपका बेस जो है यानी कि ये वाली लेंथ है, ये भी लेंथ जो है सेवन मीटर्स आ गई है। ठीक है, तो ये सेवन मीटर है तो ये भी सेवन मीटर होगी। तो आप ये मेंशन करोगे कि ये बेस जो इस ट्रायंगल का है वही दूसरे वाले ट्रायंगल का बेस होगा, तो ये भी सेवन मीटर्स होगा। ठीक है, अब दूसरे ट्रायंगल में देखते हैं। दूसरा ट्रायंगल है आपका कुछ ऐसा, ये नाइन्टी डिग्री, ये सिक्सटी डिग्री, ये सेवन मीटर्स और ये आपको निकालना है, राइट। तो यहाँ पे भी इसको हम ले लेते हैं D C E, right. Tan sixty degree लगाएंगे, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है। टैन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, root three equals to perpendicular upon base. Perpendicular कितना है हमें निकालना है, बेस कितना है आपका सेवन मीटर्स, सेवन उधर जाएगा, seven root three equals to perpendicular, ये आपके पास आ गया। अब ध्यान से देखो, आपको ये सेवन पता है और ये सेवन रूट थ्री पता है, दोनों को प्लस कर दो, हाइट ऑफ द टावर आ जाएगी। तो actual height of the tower क्या होगी, सेवन प्लस सेवन रूट थ्री।